हेलो दोस्तों, welcome to my channel pointourclasses। तो यहाँ पे थीम राइटिंग का जो मैटर है वो आपको लिखना मैं सिखाने वाला हूँ। पहले की जो वीडियोज़ है वो जाके जरूर देखें, उसके बीच में मैंने रिपोर्ट राइटिंग सिखाई हुई है और एक और चीज़ सिखाई है, वो जाके जरूर देखें। और एमए की प्रीवियस की प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसको जाके जरूर देखें। थीम राइटिंग करने के लिए आपको मान लीजिए कि कोई भी एक पैराग्राफ दे दिया गया या कोई भी एक नॉवल दे दिया गया या कोई भी नोट्स दे दिए गए, तो अपने को उसको कंप्लीट पहले पढ़ना होता है। तो पहली लाइन अपनी यही है कि रीड द लिटरेचर, जो भी आपको मैटर दिया गया उसको ध्यान से पढ़ें। आइडेंटिफाई द सेंट्रल थीम और मैसेज ऑफ द लिटरेचर, मतलब वो कहना क्या चाहता है, उसके करैक्टर हैं, जो प्लॉट है। Setting to determine the underlying meaning of the story. पूरी कहानी को पढ़ने के बाद अपने को ये पता लग जाता है कि ये सारे के सारी बात एक उसकी मोरालिटी के ऊपर बेस्ड है कि इंसान को हमेशा मॉरल होना चाहिए, उसके ऊपर बेस्ड है। तो अपने को सेंट्रल थीम पता लग गई morality. Develop a thesis statement, तो इसके बीच में ये कहना चाहता है कि अपने जो भी थीम ले रहे हैं वो कंप्लीट होनी चाहिए कि उसका आगे विकास कैसे किया जा सकता है। गैदर एविडेंस, जो भी अपनों ने मान लीजिए कि अपने को कुछ ना कुछ इकट्ठा करना पड़ेगा literature to support your thesis statement. जैसे कि आपने कह दिया कि ये जो थीम है वो ये हो सकती है मोरालिटी को शो कर रही है, तो मोरालिटी को शो कैसे करती है उसके लिए कुछ अपने पास बातें होनी चाहिए, कुछ एग्जाम्पल्स होने चाहिए ताकि वो मॉरल को शो करे। ऑर्गेनाइज योर आइडियाज़, अब आपने जो भी आइडिया लिखे हैं उसको आपने पैराग्राफ के अंदर शो करना है। पैराग्राफ में शो करेंगे तो वो आपकी थीम को बहुत ज़्यादा इफेक्टिव लगेगा। Write an introduction, start with an attention grabbing statement. अब हमेशा आपने देखा होगा कि थीम राइटिंग करते वक्त तो ऊपर की जो दो लाइंस होती हैं, नॉवेल्स में हो या पोएम्स में हो या पोइट्री में हो, तो उसके बीच में ऊपर की दो लाइंस कुछ ऐसी लिखी हो सकती है जिससे क्या है, जो पढ़ने वाला रीडर है उसका अटेंशन ग्रैब होता है कि वो उसे पढ़े ही पढ़े। इस तरह की दो से तीन लाइंस लिखी होती हैं ताकि पूरे की पूरी डिटेल उसको वहाँ पे ही दिख जाती है। Provide background information on the literature and the author, author के बारे में भी और लिटरेचर के बारे में भी कुछ नॉलेज वहाँ पर प्रोवाइड की जानी चाहिए। Write a conclusion summarizing your main points and restate your thesis statement in a way that reinforcement your interpretation of the central theme. Last में आपको कंक्लूजन लिखना चाहिए कि जो भी मैंने मेन मेन पॉइंट्स लिखे हैं वो सेंट्रल थीम के ऊपर ही बेस्ड हैं। लास्ट में प्रूफ रीड और एडिट का मतलब तो ये होता है कि अगर आपने कोई भी ऐसे लिखा है या थीम राइटिंग लिखी है या कुछ भी लिखा है, उसको एक बार वापस से पढ़ ले, कोई भी गलती होती है तो उसको सुधारा जा सके और लास्ट में क्या पब्लिश किया जा सके। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। Thank you.